आज हम बनाएंगे वेजिटेबल खिचरी जो की टेस्टी होने के साथ बहुत ही जादा हेल्दी भी है और इसे बनाना भी बहुत आसान है बहुत इसलिए बनकरेडी हो जाता है तो इस रेस्प्री को बनाना स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोट तोड़ी मूग का दाल इन्हें हमें भीगा के रखना है 10 मिन तक उसके बाद हमें इसे अच्छी से दो तीन बार धो लेना है यहां पर कोकर गरम करेंगे और इसके अंदर डालेंगे सरसो का तेल तुम्हें सरसो के तेल में इस बच्वी को बना रही हूं यहां पर लेंगे कु तो यहां पे डालेंगे एक कप गोभी, गोभी को बड़े टुकड़ों में मैंने काट लिया है, एक कप डालेंगे आलू, आलू को भी बड़े सेप में काटा है, एक छोटा कप डाल देते हैं गाजर, इन सब्जियों को हमें भूनना है, तो चार से पांच मिनट तक हमें इन् च्छोटा कप यहां पर एक मीडियम साइज का टमाटर डालेंगे इतने भी अच्छे से चला लेते हैं अब यहां पर जो हमने चावल दो के रखा था और दाल उसे डाल देंगे कि इन सब को हमें 2 मिनट पकाना है तो मिडियम टु हाइ फिलम पे इसे हम 2 मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे यहां पर डाल देते हैं स्वाद के नुशार नमक हल्दी डाल देंगे अगर आप चाहें तो यहां पर जीरा पौडर डाल सकते हैं या लाल मिर्च डाल सकते हैं थोड़ा सा डालेंगे यहां पर चीनी और एक चमच यहां पर डाल देंगे घी अच्छे से मिला लेंगे इन्हें यहां पर हम डालेंगे गरम पानी तो बहतर होता है कि गरम पानी यूज़ करें तो ये जो क्वांटिटी है इसके डबल हमें पानी डाल देना है इसमें पानी ज्यादा रखना है हमें अच्छे चला लेंगे रेश्पी पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताके आने वाली वीडियो आपको इसली मिल सकें और नोटिफिकेशन बेल भी जरूर से दबा दें ढकन लगाने के बाद हम इसे दो सिटी आने तक पकाना है तो फ्लैम को हाई रखेंगे और दो सिटी आने के बाद फ्लैम को हमें आफ कर देना है उसके बाद कुकर को ठंडा होने के लिए रख देंगे जैसे ही कुकर से प्रेशर निकल जाती है तो इसने हम खोलेंगे और इसके अंदर डालेंगे धनिया पत्ता इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं अब यहां जो हमारा खिचुडी है वो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो चुका है और या खिचुडी सर्फ करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट अश्विंगल निकालते हैं और इससे हमें धन्यापता से गार्निस करना है और घी डालेंगे घी के साथ इसे हम सर्फ करेंगे यह खिचुडी बहुत भाइब अच्छी बनती है तो यहां पे डाल देंगे धनिया पत्ता और इसके साथ साथ हम इसे गी के साथ सर्फ करेंगे तो आप भी इसे जरू ट्राइए करें थैंक्स फर राची